Hello students, I am Gurvinder Kaur, faculty at abhipedia, Abhimanyu IAS. A very warm welcome all of you in this session. और स्टूडेंट आज हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे हमारा PCS examination 2018 का PYQ for the mains. Mains के हम स्टार्ट करेंगे यहाँ पे हमारा PYQ, ठीक है। PYQ डिस्कस करते हैं। इससे पहले हमने 2020 के चार PYQ जो पेपर होते हैं हमारे जनरल स्टडीज़ के, उनको हमने डिस्कस किया था वन टू थ्री फोर, जिससे जिससे ना स्टूडेंट्स को बहुत ज़्यादा हेल्प हुई, राइट। उनको ये पता चला कि हाँ जी मेंस के अंदर किस तरीके से यू नो अपनी प्रैक्टिस करनी चाहिए और मेंस की प्रिपरेशन जो है उसको किस तरीके से स्टार्ट करनी चाहिए, ठीक है, बिगनिंग कैसी होनी चाहिए आपकी, राइट, क्वेश्चंस को किस तरीके से समझना है, ये सब चीज़ें हमने समझी थी, राइट, लास्ट हमारे जो सेशंस हुए थे PYQ के, right. And you also know कि abhimanu IAS जो है वो नंबर वन इंस्टीट्यूट है in this tri city and it is very famous for the IAS and PCS examination. आप इस यूट्यूब चैनल के ऊपर स्टूडेंट PCS एंड IAS से रिलेटेड जितनी भी आपकी यू नो क्वेरीज हैं आप उनको रिजॉल्व कर सकते हैं। कमेंट बॉक्स में आप कमेंट भी कर सकते हैं अगर आपको कोई लगता है कि हाँ जी ये वाला टॉपिक डिस्कस होना चाहिए, then we can discuss that topic, ठीक है जी। ओके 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 तो स्टूडेंट्स मूव करते हैं हमारे आज के टॉपिक पे। तो टॉपिक है स्टूडेंट प्रीवियस ईयर हमारा जो मेंस का क्वेश्चन है 2018, उसको हम डिस्कस करते हैं। पहले थोड़ा सा समझेंगे मेंस के बारे में एंड देन हम मूव करेंगे पीडीएफ की तरफ, ठीक है जी। ओके ओके सो स्टार्टिंग देखिए स्टूडेंट, आपको भी पता है कि नोटिफिकेशन कभी भी आउट हो सकती है और इवन अभी तो मतलब एक टेंटेटिव वो भी आ गया कि हाँ जी आपकी अगस्त में नोटिफिकेशन जो है वो आउट हो जाएगी फॉर द punjab PCS, ठीक है जी। ओके सो डिस्कस करते हैं स्टूडेंट 2018 का पेपर वन। यहाँ पे पेपर वन डिस्कस करते हैं स्टूडेंट, ठीक है। आपको भी पता है जनरल स्टडी इस, अच्छा अब ना मैं आपको सिलेबस नहीं दिखाऊंगी ना, ठीक है, क्योंकि हम पहले वाले जो वीडियोस है उसमें हम सिलेबस देख चुके हैं अच्छे से कि जीएस पेपर वन का सिलेबस क्या है, ठीक है, जीएस पेपर टू का सिलेबस क्या है, ठीक है। तो फर्स्ट में क्या आता है आपका, क्या आता है बताओ थोड़ा सा कमेंट बॉक्स में, थोड़ा याद होगा आपको। तो क्या आता है स्टूडेंट, एक तो आता है हमारा Indian constitution, you know that, आता है नहीं आता, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन आता है, और क्या आता है, मतलब कि कुल मिला के पॉलिटी आती है, ठीक है जी। और क्या आता है स्टूडेंट, और आता है हमारी जियोग्राफी, ठीक है। और इवन इवन जो स्टूडेंट्स हमारा बैच चल रहा है इस टाइम पे वो किसका चल रहा है, ज्योग्राफी एंड एनवायरनमेंट का ही चल रहा है, है ना। ज्योग्राफी आता है और क्या आता है, इंडियन हमारी सोसाइटी पे क्वेश्चंस आते हैं।
ठीक है, सोसाइटी पे क्वेश्चंस आते हैं स्टूडेंट्स, ठीक है। तो ये तीन चार मेन टॉपिक्स है स्टूडेंट्स, ठीक है, जहाँ से हमारा जीएस पेपर वन का सिलेबस जो है वो यहाँ पे हमें मेंशन किया गया है, ठीक है जी। ओके ओके स्टूडेंट, तो ठीक है, आप थोड़ा सा वेट कीजिए स्टूडेंट, सिर्फ एक, एक सेकंड दीजिए मुझे, मैं पीडीएफ चेंज कर लेती हूँ एंड आफ्टर दैट हम कंटिन्यू करेंगे डिस्कशन, ठीक है जी। Okay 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 okay, see here student, this is PPSC mains examination. ये हमारा पीपीएससी का मेंस का एग्जामिनेशन है 2018। ये उसकी पीडीएफ है जिसके अंदर सारे के सारे पेपर हैं हमारे, ठीक है। बट हमें डिस्कस क्या करना है, पेपर वन डिस्कस करना है, तो उसी पे आते हैं स्टूडेंट, हम पेपर वन पे ही आते हैं डायरेक्टली। ये हमारा एसे का पेपर है जिसमें ऐसे ऐसे भी हम फिर कभी ड-, फिर किसी लेक्चर में स्पेशली ऐसे पे डिस्कस करेंगे, अभी नहीं करेंगे स्टूडेंट्स, ठीक है। Okay, this is our paper one. हाँ जी, ये रहा अपना पेपर वन ना। Okay okay, so please, uh, see here student, यहाँ पे जो मैक्सिमम नंबर है आपका पीपीएससी का, एंड आई होप कि आपको पेपर दिख रहा होगा स्टूडेंट थोड़ा सा, ठीक है। आप थोड़ा सा मतलब मेरे वर्डिंग पे ध्यान, ध्यान ज़्यादा देना compare to screen, because screen में जो मुझे पेपर मिला है स्टूडेंट वो ऐसा सही है, अभी किसी ने उसको, अ, यू नो स्कैन करके पेपर डाला है तो मे भी आपको वर्ड ना दिख रहे हूँ, ठीक है। बट हाँ, आप मेरे उस पे वर्ड्स पे ध्यान देना सो दैट आपको क्वेश्चन समझ में आ जाए। ओके, ठीक है जी। ओके, तो मूव करते हैं स्टूडेंट क्वेश्चन पे। तो देखो यहाँ पे 250 का आपका पेपर है और स्टूडेंट आपके टोटल नंबर जो क्वेश्चन है वो 15 है, ठीक है जी। टेन टेन मार्क्स के या फिर आपका, आपका 15 मार्क्स का क्वेश्चन रहता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखते हैं स्टूडेंट। अच्छा, एक, एक तो जो मेन इंपॉर्टेंट जो हमारा टॉपिक रहेगा तो वो तो रहेगा हिस्ट्री, ठीक है। हिस्ट्री भी आपकी इंक्लूडेड है इन जीएस पेपर वन के अंदर, ठीक है जी। तो आते हैं स्टूडेंट हमारे क्वेश्चन पे, ठीक है जी। तो पहला ही जो क्वेश्चन है वो इसने हमारे हिस्ट्री से पुट ऑन किया है स्टूडेंट। तो पढ़ते हैं स्टूडेंट हिस्ट्री के ऊपर क्वेश्चन क्या है। कहता the industrial revolution was a mixed blessing, comment कीजिए। कहता जो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन थी वो एक तरीके की मिक्स्ड ब्लेसिंग थी, ठीक है। मिक्स्ड का मतलब है यहाँ पे जो इस क्वेश्चन का जो मेन यहाँ पे जो बनता है, ठीक है, वो कह रहा है कि मिक्स्ड ब्लेसिंग का मतलब है कि कहीं ना कहीं उसका नुकसान भी हुआ। वो एक तरीके से एक क्या होती है ब्लेसिंग, किसी को हम आशीर्वाद देते हैं ना, एक क्या होती है कि आप किसी को क्या करते हो, बददुआ देते हो, है ना, श्राप देते हो जैसे हम कहते हैं, ठीक है। तो कुछ उस टाइप का, ठीक है, कुछ ऐसे से समझ लीजिए आप, ठीक है। उसकी यहाँ पे ये बात कर रहे हैं। अच्छा, आपको पता होना चाहिए स्टूडेंट इस क्वेश्चन को हम कैसे एड्रेस करेंगे। सबसे पहले स्टूडेंट कोई भी क्वेश्चन को एड्रेस करने के लिए स्टूडेंट आपके पास होना चाहिए कमेंट, आपके पास होना चाहिए कंटेंट। कंटेंट होएगा तभी तो लिखोगे ना। अच्छा, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के लिए अब आप मेरे से पूछोगे कि मैम कंटेंट क्या, व्हाट इज कंटेंट, तो क्या कंटेंट रेडी करें। तो सबसे पहले स्टूडेंट आपके बेसिक क्लियर होने चाहिए।
बेसिक्स कहाँ से क्लियर होंगे? फॉर एग्जाम्पल अगर ये क्वेश्चन मुझे रेडी करना हो पर्सनली तो मैं कैसे रेडी करूँगी? तो student first of all I go through my basic book that is NCERT. तो उसमें मैं स्टूडेंट हमारी जो वर्ल्ड हिस्ट्री की बुक है, वर्ल्ड हिस्ट्री की जो बुक है स्टूडेंट, वहाँ से मैं इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन अच्छे से उसको कवर भी करूँगी और कुछ पोर्शन मैं इसका मॉडर्न हिस्ट्री में भी पढ़ूँगी, जहाँ पे मैं समझूँगी कि किस तरीके से इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन शुरू होता है और उसका बाकी कंट्रीज़ के ऊपर क्या इम्पैक्ट पड़ता है। ये हम बहुत अच्छे से समझ जाते हैं हमारी वर्ल्ड हिस्ट्री के अंदर। ठीक है जी, ओके ओके। अच्छा, फिर क्या है, थोड़ा सा ऐसा भी है कि सिर्फ हिस्ट्री नहीं लिखनी है, ठीक है, थोड़ा करंट सिनेरियो की तरफ भी आप थोड़ा बहुत जा सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आप टोटली उधर ही चले जाओ, ठीक है, लिख सकते हैं कि हाँ जी इवन टुडे ऑल्सो, ठीक है, जो हमारी इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन है जो पास्ट में हुई उसी का इम्पैक्ट आज भी है, जो हम आज इंडस्ट्रियल 4.0 में जो हम एंटर कर चुके हैं, ठीक है, तो उसका भी आप यहाँ पे थोड़ा सा जिक्र कर सकते हो, ठीक है, क्योंकि ये उसी का देन है, ठीक है। तो स्टार्ट कहाँ से होती है? अगर मैं वर्ल्ड हिस्ट्री की बात करूँ तो सबसे पहले आप क्या पॉइंट नोट करोगे यहाँ पे, वो यही नोट करोगे कि इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन सबसे पहले जो शुरू हुई वो कहाँ पे हुई थी? कमेंट बॉक्स में बताओ कहाँ पे हुई थी? ब्रिटेन के अंदर हुई थी, राइट। तो ब्रिटेन के अंदर सबसे पहले हमारी क्या स्टार्ट होती है स्टूडेंट्स, हमारी इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन स्टार्ट होती है। फिर आफ्टर that gradually वो स्प्रेड करती कहाँ पे, हमारी, अ, हमारी यूरोप के अंदर, एंड फिर वो आती है अमेरिका वाली साइड, एंड आफ्टर दैट धीरे धीरे वो पूरी दुनिया में एक्सप्लोर हो जाती है, पूरी दुनिया में वो स्प्रेड हो जाती है, ठीक है। अच्छा, फिर क्या है, फिर हम देखेंगे कि इंडिया पे क्या इम्पैक्ट पड़े, है ना। तो सेकंड हमारा जो पॉइंट हम एड्रेस करेंगे वो क्या एड्रेस करेंगे, इंडिया पे क्या इम्पैक्ट पड़े, वर्ल्ड पे इसके क्या इम्पैक्ट पड़े। तो वर्ल्ड पे अगर आप ओवरऑल अगर आप देखो तो वर्ल्ड के ऊपर क्या इम्पैक्ट पड़े, तो मिक्स्ड ब्लेसिंग की बात क्वेश्चन से नहीं भटकना स्टूडेंट, ये बात आप याद रखो। आप हमेशा ट्राई करो कि आप क्वेश्चन पे ही स्टिक रहो। ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपके इमोशंस बह गए आंसुओं के थ्रू, आप इमोशनल हो गए और आप क्वेश्चन को ही नहीं एड्रेस कर पाए। आप लिख बहुत, आपके दिमाग के अंदर बहुत कुछ चल रहा है, क्योंकि जैसे ही आप इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन के बारे में देखोगे, सुनोगे, आपने बहुत कुछ पढ़ा होगा। But student please try to understand this point कि आपको सिर्फ और सिर्फ क्वेश्चन के अराउंड ही रहना है, ठीक है। क्वेश्चन में वो बार बार कह रहा है, उसने दो यहाँ पे कीवर्ड मेन लिखे हुए हैं, दैट इज मिक्स्ड ब्लेसिंग, मतलब कि कुछ नुकसान हुआ होगा, कुछ इसका फायदा भी हुआ होगा। तो यही चीज़ यहाँ पे समझने वाली है। इसका मतलब हम उसके एडवांटेज डिसएडवांटेज दोनों चीज़ों को हम एड्रेस करेंगे। तो सबसे पहली जो यहाँ पे एडवांटेज होती है वो ये होती है स्टूडेंट, जो हमारा इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन है वो ये है कि यहाँ पे एक तरीके का क्या आ जाता है स्टूडेंट, साइंटिफिक नॉलेज जो है उसको प्रमोट किया जाता है in all over the world, ठीक है। तो प्रमोटिंग अ साइंटिफिक अप्रोच।
ठीक है, ठीक है। सेकंड पॉइंट क्या लिखोगे, ड्यू टू इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन हुआ क्या, पूरे वर्ल्ड ने न्यू न्यू कॉन्टिनेंट्स को क्या किया, एक्सप्लोर किया, न्यू कॉन्टिनेंट्स है ना, जैसे कि अफ्रीका इसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल है, न्यू कॉन्टिनेंट्स, न्यू रिसोर्सेज, ठीक है। न्यू रिसोर्सेज का यहाँ पे क्या हुआ, क्या हुआ स्टूडेंट, न्यू रिसोर्सेज का यहाँ पे क्या हुआ, एक्सप्लोर किया गया उसको, है ना। जैसे कि और क्या लिख सकते हो, फॉर एग्जाम्पल नेविगेशन यहाँ पे बढ़ गई, ठीक है। जैसे यहाँ पे जब आए न्यू कॉन्टिनेंट्स की डिस्कवरी हुई with the help of new, with the help of navigation, है ना। तो क्या necessity is the main thing, ठीक है, नेसेसिटी है तभी तो आप किसी चीज की डिस्कवरी करते हो, यस और नो, तो वही चीज है यहाँ पे, ठीक है। अच्छा, फिर क्या हुआ, फिर क्या हुआ स्टूडेंट, फाइनेंशियली बहुत ज्यादा यहाँ पे क्या हो गया, स्टेबिलिटी आनी शुरू हो गई, कंट्रीज के अंदर स्टेबिलिटी आनी शुरू हो गई, ठीक है। और क्या हो गया यहाँ पे, इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन की वजह से ह्यूमन जो सिविलाइजेशन है उसके अंदर भी, अब सोसाइटी का एंगल भी तो देखोगे ना आप, ह्यूमन सिविलाइजेशन में क्या होना शुरू हो गया यहाँ पे, बहुत तेजी से यहाँ पे क्या आता है, एक चेंज आता है, राइट, यस और नो। अच्छा, फिर क्या है, फिर आप लिखोगे एड्रेस, क्योंकि इतने में आपकी वर्ड लिमिट तो थोड़ी क्रॉस होनी शुरू हो जाएगी, है ना, ठीक है। तो अभी वर्ड लिमिट आपके पास लिमिट ही है ना, तो अब क्या लिखोगे, डिसएडवांटेज। क्या सबसे बड़ा, सबसे पहला क्या हो सकता है डिसएडवांटेज, इसका सबसे बड़ा इंपैक्ट कि हमारा कुछ कंट्रीज को बहुत ज्यादा बेनिफिट होता है और कुछ कंट्रीज को क्या होता है यहाँ पे हार्म होता है, ठीक है। It promotes कॉलोनिज्म, ये प्रमोट भी करता है किसको, कॉलोनिज्म को। क्यों करता है स्टूडेंट, अरे इंडिया भी तो कॉलोन, कॉलोनिज्म हुआ इंडिया, क्या क्यों हुआ, फॉर the new resources, ठीक है, for the new resources. New resources के लिए स्टूडेंट बहुत सारा क्या हुआ यहाँ पे हुआ। दूसरा over exploitation, over exploitation start हुआ। इस तरीके से आप पॉइंट बनाओ, कैसे, क्योंकि इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन के टाइम पे ही स्लेवरी सबसे ज्यादा प्रमोट की गई। स्लेवरी, स्लेवरी पता है ना आपको, फिर खत्म की गई उसको, राइट, उसके लिए लॉ बनाए गए स्पेशली। इतना ज्यादा अफ्रीका से बहुत सारा जो, अ, हमारे ब्लैक पर्सन्स हैं उनको इंपोर्ट किया गया ऐसे गुड्स की तरह, कहाँ पे, अमेरिका के अंदर, है ना, यूरोप के अंदर। इवन आज भी जो डिस्क्रिमिनेशन है between black and white that you can see even today also, कहाँ पे, यूरोप के अंदर, अमेरिका के अंदर। Why? Because they discriminate, राइट। डिस्क्रिमिनेशन बहुत ज़्यादा है, क्यों? क्योंकि उनको लगता है कि जो ब्लैक हैं वो बाहर से आए हैं, we are the indigenous people, हम हैं इस कंट्री के मालिक ना, ये तो बाहर से आए हैं, ठीक है, इनको तो स्लेव के रूप में लाया गया था यहाँ पे, अब ये बस गया यहाँ पे आके, राइट। जैसे कि इसका एग्जाम्पल दे सकते हो, फिर कॉलोनिज्म में एग्जाम्पल दे सकते हो, फॉर एग्जाम्पल इंडिया, ठीक है। और क्या दोगे? ग्रेडीनेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, जिसकी वजह से क्या होता है, बहुत सारी कंट्रीज जो हैं वो, अ, कॉलोनीज बनाने के लिए इंपीरियलिज्म यहाँ पे प्रमोट होता है, ठीक है, and that leads to the world war one two, जिसको पूरी ह्यूमैनिटी के ऊपर एक बहुत बड़ा शेड आ जाता है, राइट, यस और नो। तो ये कुछ उसके नेगेटिव इम्पैक्ट भी थे, ठीक है, वो आगे के आगे इम्पैक्ट पे इम्पैक्ट जुड़ता जा रहा है यहाँ पे, ठीक है जी। तो इस तरीके से स्टूडेंट आप क्वेश्चन को एड्रेस कर सकते हैं, ठीक है जी। आगे क्वेश्चन देखिए। अच्छा, फिर क्वेश्चन कहता है write a short note on the Sangam age was the golden age in the history of Tamil Nadu. You know that कि संगम एज जो लिटरेचर है हमारा स्टूडेंट, संगम लिटरेचर भी है एक स्टूडेंट जो बहुत ज़्यादा वाइड वे में हमें ये बताता है हमारे इंडियन सोसाइटी के बारे में, कल्चर के बारे में, फेस्टिवल्स के बारे में बहुत कुछ बताता है संगम लिटरेचर, ठीक है, ओके। फिर क्या है, zenith of Mughal paintings under Jahangir. आपको पता है जहांगीर को कितना ज़्यादा शौक था स्टूडेंट्स पेंटिंग का, ठीक है। फिर आगे देखते हैं student, describe the contribution of revolutionary activities in India with reference to the Ghadar party. Ghadar party कैसे बनी? गदर पार्टी जो थी स्टूडेंट वो एक फॉरेन में जाके, सैन फ्रांसिस्को के अंदर जाके स्टूडेंट्स हमारे इंडियंस ने वहां पे बनाई थी, ठीक है, सो that वो आउटर बाहर रहकर इंडिया की फ्रीडम स्ट्रगल के अंदर क्या कर सके, पार्टिसिपेट कर सके, बाहर से फंडिंग वेपन्स को क्या कर सके, इंडिया के अंदर भेज सके। फिर Jawaharlal was the architect of modern India. बिल्कुल स्टूडेंट जो हमारे इतने बड़े-बड़े जो डैम है स्टूडेंट्स, जैसे कि महानदी के ऊपर जो डैम है, हीराकुंड जो डैम है, ठीक है, ये उसी टाइम पीरियड के अंदर बनाया गया और मॉडर्न इंडिया की तरफ हमने एक स्टेप आगे बढ़ाया ड्यूरिंग the Nehru era. फिर कहते हैं explain the rise and fall of Ranjit Singh empire. You know that कि रंजीत सिंह एम्पायर क्या थे, कौन थे, ठीक है, ये कहाँ से है, पंजाब की हिस्ट्री से क्वेश्चन है ये। फिर अब what is the ground water crisis, आपको पता है क्या रीजन है उसका, सिंपल राइस है ना, जो कैश क्रॉप्स हैं स्टूडेंट, जो हमारी कमर्शियल क्रॉप है, वो हम, हम खाते नहीं उनको, हम सिर्फ सेल करने के लिए उनको कर रहे हैं। उसका क्या है main, that is the reason behind the crisis of ground water exploitation है इन पंजाब। आपको भी पता है पंजाब के अंदर कितना बड़ा, अ, वो है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है ड्रेनेज पैटर्न इन पेनिनसुला, है ना, ड्रेनेज पैटर्न के ऊपर क्वेश्चन है स्टूडेंट, जियोमॉर्फोलॉजी का क्वेश्चन है। इस टाइम पे जियोमॉर्फोलॉजी हमारी इवन क्या है, हम अपनी क्लास में भी पढ़ रहे हैं, तो आज का शायद जो टॉपिक रहेगा वो हमारा ड्रेनेज पैटर्न पे ही रहेगा।
फिर how can the western triangle comprising the Ruhr and Flanders, uh, be comparable Chota Nagpur industrial belt in India and bring out the salient features. आपको ये क्वेश्चन बहुत अच्छे से एड्रेस कर सकते हैं। नेक्स्ट पे चलते हैं, soil and vegetation are true index of climate. जैसा सॉइल होगा स्टूडेंट, जैसा वेजिटेशन होगा, वही आपका क्लाइमेट को क्या करता है, एक तरीके से इंडिकेट करता है। आपका क्लाइमेट में बहुत पोल्यूशन है, बहुत ज़्यादा you know गंदगी है, आपका जो आसपास का जो इकोसिस्टम है, जो आपका फ्लोरा है, जो अभी आपकी वेजिटेशन है, उसमें क्या आना शुरू हो जाएगा, वो डिग्रेड होना शुरू हो जाएगी, है ना, वो इतनी अच्छे से ग्रो नहीं कर पाएगी। यस और नो। फिर mechanism of plate tectonic, geography का क्वेश्चन है स्टूडेंट। प्लेट टेक्टोनिक ऑलरेडी हमने क्लास में बहुत डिटेल में पढ़ा है कि प्लेट्स जो हमारी you know जो हमारी अर्थ है वो क्या है, क्या है हमारी अर्थ बताओ, उसके अंदर कितनी लेयर्स हैं, पढ़ा था हमने स्टूडेंट्स। उसके अंदर स्टूडेंट मेन तीन लेयर्स हैं, ठीक है। ऊपर वाली लेयर को क्या बोलते हैं, क्रस्ट। फिर उसके नीचे एक छोटी सी लेयर होती है, ठीक है, जिसको हम क्या कहते हैं, upper solid mantle, upper most solid mantle, ठीक है। और उसके नीचे कौन सा लेयर होती है, उसके नीचे होती है स्टूडेंट हमारी एस्थीनोस्फीयर, जो क्या है, थोड़ी सेमी सॉलिड है, पता है ना आपको, ठीक है। फिर क्या आता है हमारा अपर मेंटल, ये अपर मोस्ट है स्टूडेंट, ठीक है, अपर मेंटल। फिर क्या आता है हमारा लोअर मेंटल, समझ में आई बात, यस और नो। फिर क्या होता है हमारा आउटर क्रस्ट, क्या होती है, आउटर कोर, सॉरी, और ये क्या है हमारी इनर कोर, सबसे अंदर वाली इनर मोस्ट कोर होती है, जो सबसे अंदर, जो अर्थ का सेंटर है जहां पे, ठीक है। तो जो हमारे लिथोस्फीयर होता है वो कौन सा होता है, अपर मोस्ट मेंटल और क्रस्ट दोनों को मिला के हम क्या बोलते हैं, लिथोस्फीयर बोलते हैं, ठीक है जी। समझ में आई बात, क्लियर है, यस और नो, ठीक है। तो प्लेट टेक्टोनिक, प्लेट क्या है, कुछ नहीं है स्टूडेंट, कुछ भी नहीं है, डरना नहीं है ऐसे बिल्कुल भी। तो जो मैंने आपको बताया कि ऊपर वाली हमारी अपर मोस्ट जो हमारा लिथोस्फीयर है स्टूडेंट, जो हमारी लिथोस्फीयर है, ठीक है, वो क्या कर रही है एक तरीके से फ्लॉट कर रही है, किसके ऊपर, एस्थीनोस्फीयर के ऊपर। सी here student, मान लीजिए यहाँ पे लिक्विड है, है ना, वो लिक्विड कैसा भी हो सकता है, बहुत ज़्यादा वो भी हो सकता है, हनी जैसा भी हो सकता है, वैक्स जैसा भी, बट उसको हम सेमी सॉलिड बोलेंगे। और उसके ऊपर क्या है हमारी लिथोस्फीयर, इस तरीके से टिकी हुई है। और अगर नीचे हमारा, हमारा क्या है, लिक्विड है, तो स्टूडेंट जब वो फ्लोट करेगा इधर उधर, जब वो फ्लोट करेगा तो उसके साथ क्या करेगा, हमारी ऊपर वाली, जो हमारी ऊपर वाली लिथोस्फीयर वो भी क्या करेगी, फ्लोट करेगी स्टूडेंट।
ठीक है। अच्छा, तो अलग-अलग जो प्लेट्स हैं हमारी, प्लेट मतलब कि जितने भी हमारे कॉन्टिनेंट्स हैं, जैसे कि हमारा इंडियन कॉन्टिनेंट है, नॉर्थ अमेरिका है, साउथ अमेरिका है, देखो अब मैप के अंदर अलग-अलग पड़े हुए हैं, है ना। आपको नहीं लगता इसको इकट्ठा होना चाहिए, है ना। अमेरिका हम दस मिनट में पहुँच जाएँ अगर हमारे बिल्कुल क्लोज हो तो, बट ऐसा नहीं है। क्यों ये इतने दूर दूर कैसे चलेगी? That is due to the plate tectonism, ठीक है। जो हमारा एस्थेनोस्फीयर है वहाँ से क्या निकलता है? लावा निकलता है, और जब लावा बाहर आता है स्टूडेंट तो क्या करता है? प्लेट को तोड़ देता है, बीच में से उसमें फोल्ड क्रिएट कर देते हैं, जिसकी वजह से प्लेट जो है वो दूर दूर जानी शुरू हो जाती है। ये प्लेट एक दूसरे के पास भी आ सकती है, जिसमें हम कन्वर्जेंट डाइवर्जेंट वाले टर्म्स को हम यूज करते हैं। यस और नो, समझ में आई बात? ठीक है जी। आगे फिर से ज्योग्राफी का क्वेश्चन है, fault, depression, tsunami, Richter scale, ये सब एक्सप्लेन कीजिए कहता। फिर क्या कहता है, pattern of rural urban demography, globalisation versus regionalism, ठीक है। फिर define the ethical dilemma, discuss some ethical dilemmas, ठीक है। Write a short note on the our educational institution. I think Indian constitution GS paper one में नहीं है, सॉरी मैंने गलत बता दिया शायद आपको ना, सॉरी, ठीक है। अच्छा, are educational institution failing in inculcating human values in the present generation, बिल्कुल, क्योंकि जो एथिक्स है स्टूडेंट वो एज ए सब्जेक्ट हमें नहीं पढ़ाया जाता, हमारी टेंथ तक, हमारी स्कूल तक हमें नहीं पढ़ाया जाता, ठीक है। कहीं ना कहीं इथिकल वैल्यूज जो है वो स्टूडेंट्स के अंदर इनकलकेट करने में इंडियन एजुकेशन जो सिस्टम आज का है वो थोड़ा सा पीछे रह गया है। नेक्स्ट है पॉवर्टी ब्रीड्स पॉवर्टी, ठीक है, गरीबी ही गरीबी को ब्रीड करती है, बिल्कुल डेफिनेटली। जैसे मान लीजिए आप गरीब हैं, आपने पढ़ाई लिखाई नहीं की, फिर क्या होगा, आप आगे आगे वाली जनरेशन भी आपकी क्या रहेगी, पुअर रहेगी। फिर उन्होंने भी आगे पढ़ाई नहीं की, कोई स्किल नहीं सीखा, कुछ भी नहीं किया, तो वो भी क्या रहेंगे, पुअर रहेंगे। तो पॉवर्टी जो है वो आगे पॉवर्टी को ही ब्रीड करती है। फिर है critically examine the cause and consequences of increasing atrocity against the women despite the existence of stringent law, है ना। आपको भी पता है आज भी हमारे चाइल्ड मैरिज हो रही है, आज भी हम डाउरी दे रहे हैं, आज भी हम डाउरी ले रहे हैं, है ना, आज भी हमारे रेप हो रहे हैं, आज भी हमारे किडनैपिंग हो रही है, आज भी हमारे एक्सटॉर्शन हो रहा है, आज भी विमेन किडनैपिंग हो रही है, चाइल्ड एब्यूज हो रहा है। हालाँकि पोस्को एक्ट जो है वो बहुत ही ज़्यादा स्ट्रिंज, बहुत ही ज़्यादा स्ट्रिक्ट लॉ है, है ना। डाउरी जो लॉ है बहुत स्ट्रिक्ट है, ठीक है। हमारे आज भी सेक्स डिटर्मिनेशन कहीं ना कहीं कंट्री में हो रहा है। तो ये क्या है स्टूडेंट, क्या है ये? ये एक तरीके का डिस्क्रिमिनेशन है विमेन के अगेंस्ट, आज भी हो रहा है कहीं ना कहीं, ठीक है। मेन प्रॉब्लम क्या है, क्यों हो रहा है ये सब कुछ, रीजन, रीजन ये है कि लॉ तो हमने बहुत स्ट्रिक्ट बना दिए, बट उनको इम्प्लीमेंट करना।
बहुत मुश्किल है, है ना। पढ़ाई के बारे में सोच तो लेते हैं बट हम पढ़ते नहीं हैं। सोचते तो हर कोई है कि मैं आईएएस बन जाऊं, हर कोई सोचता है मैं पीसीएस बन जाऊं, बट बनता कौन है? जो पढ़ता है, जो मेहनत करता है। इम्प्लीमेंट करना बहुत मुश्किल है। अभी पेपर समझा दिया है, लेकिन आप में से सिर्फ शायद ही दो तीन बच्चे होंगे कि इस पेपर को ख़त्म करने के बाद, इस डिस्कशन को मेरी सुनने के बाद इमीडिएटली जो है वो अपना पेपर उठाएंगे और एक आधा क्वेश्चन जो अटेम्प्ट करके देखेंगे। बहुत कम बच्चे होंगे, ठीक है। और अगर आप करो तो डेफिनेटली मुझे कमेंट ज़रूर करना, ओके, ठीक है जी, ओके स्टूडेंट। तो इसी के साथ हमारा न्यू सेशन स्टार्ट हो चुका है for the punjab civil services। आप ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। Thank you, have a nice day.